देखो, यदि आपकी उम्र फोर्टी प्लस है या फिफ्टी प्लस है या सिक्सटी प्लस के आप हैं तो एक बहुत बड़ा एक सवाल है जो आपके सामने होता है कि भाई सिक्सटी के बाद क्या सेक्स ख़त्म हो जाता है? क्या फिफ्टी के बाद सेक्स कम करना चाहिए, नॉर्मल उतना ही करना चाहिए या ज़्यादा करना चाहिए? और फिफ्टी या सिक्सटी के बाद आ, सेक्स के लिए क्या कोई दवाई लेनी चाहिए? क्या कुछ खान पान में बदलाव करना चाहिए? क्या कुछ जो तरीका है वो बदलना चाहिए? तो ये सब जो बातें हैं इसके बारे में ये वीडियो है और आपको एक क्लियर कट एक इसमें आपको व्यू मिलेगा कि 60 के बाद या 50 के बाद आप अपनी सेक्स लाइफ को कैसे रेगुलेट करें और कैसे एक हेल्दी सेक्स लाइफ जिएं। बहुत सारे लोगों में देखा जाता है कि 50 या 60 के बाद जो सेक्स की अर्ज है वो बढ़ जाती है और फिज़िकली उन्हें सेक्स को एग्जीक्यूट करने में काफ़ी परेशानी होती है। यानी कि उन्हें या तो पीएमई होता है या इरेक्टाइल डिसफंक्शन ईडी होता है या कोई एंजाइटी या ओवर थिंकिंग या कोई डिप्रेशन या कोई इमोशनल इशू होता है जिसके कारण वो सेक्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फ्रेजाइल, बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस हो जाते हैं और उनका जो सेक्स का डिज़ायर है वो बढ़ जाता है। लेकिन फीमेल पार्टनर की ये कंप्लेंट होती है कि उनका जो पार्टनर है या वो उनके जो हस्बैंड हैं वो एज सच कर कुछ नहीं पाते हैं, बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं, हार्डनेस की कमी होती है, टाइम की कमी होती है, वो अपने पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं कर पाते। ऐसा नहीं है कि वो आदमी अपने पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं करना चाहता, वो करना चाहता है, लेकिन वो टाइम, वो हार्डनेस, वो सब कुछ नहीं होता है। तो इन सब चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और आपकी जो सेक्स लाइफ है उसे रेगुलेट करने की और बदलने की ज़रूरत है, ना कि डिप्रेस होने की ज़रूरत है और उल्टी सीधी दवाइयाँ खाने की ज़रूरत है। तो पहले तो हम थोड़ा सा स्टैटिस्टिक्स पे बात करते हैं, डेटा पे बात करते हैं। देखो, दुनिया में लगभग 20% लोग हैं जो हफ्ते में दो से तीन बार सेक्स करते हैं। दुनिया में लगभग 30% लोग हैं जो वीक में एक बार सेक्स करते हैं। दुनिया में लगभग 50% लोग हैं जो मंथ में एक बार सेक्स करते हैं। लेकिन देखो, ये तो रही स्टैटिस्टिक्स सेक्स के बारे में, लेकिन साइंस क्या कहती है और आपका शरीर और आपकी कंडीशंस क्या कहती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, एक आ, सीधी सी गाइडलाइन है कि आपकी कोई भी उम्र हो, आ, मतलब अठारह से साठ सिक्सटी के बीच में, आप यदि 72 आवर्स में एक बार इजेकुलेट करते हैं, इजेकुलेट से मतलब है कि आप मैस्टरबेशन कर लें, आपका नाइट फॉल हो जाए या आप सेक्स कर लें, तो वो आपके लिए नॉर्मल हेल्दी प्रैक्टिस मानी जाती है और वो आपके हार्मोन्स के लिए, आपके दिमागी स्वास्थ्य के लिए, आपके इमोशनल यानी भावनात्मक स्वास्थ्य के लिए एक हेल्दी प्रैक्टिस है। इसको रेगुलेट रखना चाहिए और इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। लेकिन अब बात आती है कि यंग एज में आपकी जो डिज़ायर है सेक्स की वो ज़्यादा हो सकती है, यानी मंथ में 21 से 25 टाइम या 21 से 45 टाइम भी एक इंसान सेक्स कर सकता है। मतलब ऑन एन एवरेज एक से दो बार भी लोग यंग एज में सेक्स करते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपकी फिजिकल, आपकी मेंटल स्ट्रेंथ पे और आपके पार्टनर और आपकी नीड पे। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये अलग-अलग हो सकती है, लेकिन आपके समझने के लिए एक साइंटिफिक गाइडलाइन ये है कि आप 72 आवर्स में एक बार एजेकुलेट करें। आप 18 से 60 साल के बीच में किसी भी एज में हो। अब इसको इस तरीके से समझिए कि जब यंग एज में हो तो आप मतलब तीन दिन में तीन बार भी कर सकते हैं, और यदि आप एजिंग पे जा रहे हो तो तीन दिन में एक बार भी आप सेक्स करें तो वो भी आपकी हेल्दी प्रैक्टिस होती है। अब आते हैं दूसरी बात पे कि 60 के बाद क्या सेक्स करना चाहिए। देखो 60 के बाद भी आप अपने सेक्स लाइफ को रेगुलेट रख सकते हैं। लगभग 65 या 68 तक यदि आप हेल्दी हैं तो आप अपनी सेक्स लाइफ को रेगुलेट रख सकते हैं। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ चैलेंजेस हैं जो आपको फेस करने पड़ते हैं। सबसे पहले है कि 60 के बाद या 60 पे आते आते आपको एक एजिंग शुरू हो जाता है। एजिंग से मतलब है कि आपको ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, डायबिटीज़ हो सकता है, हाइपरटेंशन हो सकता है, कोरोनरी आर्टरी डिसीज हो सकता है, और आपका जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स है जो आपकी सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के लिए, सेक्स की स्ट्रेंथ के लिए रेस्पॉन्सिबल है, उसका सिक्रीशन लगभग थर्टी परसेंट सिक्सटी तक आते आते कम हो जाता है। इसका मतलब है कि फोर्टी टू के बाद आदमी के अंदर और थर्टी एट के बाद फीमेल्स के अंदर सेक्स डिजायर हर साल लगभग वन परसेंट कम होती है, यानी कि हम एजिंग पे जाते हैं। That is very much normal. अब एक दूसरी चीज़ आती है कि सेक्स डिजायर का हार्मोन से डायरेक्टली क्या लिंक है। देखो सेक्स डिजायर का हार्मोन से डायरेक्टली लिंक है, क्योंकि जब आपके बॉडी के अंदर एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन और फीमेल के अंदर एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन, जब ये हार्मोन्स प्रॉपरली सिक्रीट होते हैं तो आपको सेक्स डिजायर आती है। आपके जो दूसरे हार्मोन्स हैं वो कोऑर्डिनेटेड होके आपको डिजायर पैदा करते हैं, प्लस आपका जो सिक्रीशन है टुवर्ड्स द पेनिस और द सेक्सुअल ऑर्गन्स वो बेटर होता है। तो इससे आप सेक्स को महसूस करते हैं, सेक्स परफॉर्म कर पाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको जो एजिंग प्रॉब्लम्स हैं उनको कैसे मैनेज किया जाए। देखो आप अपने वेट को कंट्रोल रखिए, रेगुलर एक्सरसाइज करिए। यदि कोई आपको मेटाबॉलिक या अंडरलाइन लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम है तो उसको मैनेज करिए, जैसे कि डायबिटीज़ हो सकता है, आपको ब्लड प्रेशर हो सकता है, डिप्रेशन हो सकता है, एजिंग डिसीज यानी ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, और दूसरा भी कोई दिक्कत यदि आपको है तो आप उसका दवाई लीजिए, उसको मैनेज करिए। अब सेक्स को 60 के बाद सस्टेन कैसे किया जाए? देखो, सेक्स को सस्टेन करने के लिए 60 के बाद आपको टाइम देना होगा, फोर प्ले वाला टाइम बढ़ाना होगा और आप जो ऑब्सेस हो गए हैं सेक्स के लिए उसको आपको ख़त्म करना होगा। डेली आप 60 के बाद सेक्स नहीं कर सकते। 60 के बाद आप 72 आवर्स यानी तीन दिन में एक बार सेक्स कर सकते हैं या हफ्ते में एक बार सेक्स कर सकते हैं। आप टाइम बढ़ाइए, फोर प्ले बढ़ाइए, अपने ब्रेन को, अपनी बॉडी को थोड़ा सा आपको ज़्यादा समय देना पड़ेगा, क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन आने में, हार्मोन्स का को बूस्टअप होने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, यानी कि यंग एज में जितना टाइम लगता था उससे डबल और ट्रिपल टाइम आपको लगाना होगा। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि आप अपने खाने में बादाम, अखरोट और खजूर ये शामिल करिए, और दूध आप यदि आपको मिल्क से कोई एलर्जी नहीं है और मिल्क के डाइजेशन में कोई इशू नहीं है तो लगभग 300 हंड्रेड एम एल आप मिल्क लीजिए और लगभग 10 टू 15 एम एल यानी 2 से 3 चम्मच आप प्योर काव का देसी घी ऐड करिए, तो इससे आपका टेस्टोस्टेरोन बूस्टअप होगा, स्पर्म काउंट हेल्दी होगा और सेक्स डिज़ायर आपकी रेगुलेट होगी और आपके पास सेक्स को परफॉर्म करने के लिए एक सफिशिएंट एनर्जी होगी। अब दूसरी बात ये आती है कि थोड़ा सा कुछ चेंज कर सकते हैं, नए पोस्चर ट्राई कर सकते हैं, नई तरी, नए तरीके से आप चीज़ों को देख सकते हैं और पहले आप अपने ब्रेन को तैयार करिए, यानी आप पहले सेक्स को इमेजिनेट करिए और फिर आप उसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करने की कोशिश करिए। But one two three four steps में इसको डिवाइड करिए। पहले देखना, इमेजिनेट करना, टच करना, महसूस करना, उसके बाद हगिंग किसिंग पे जाइए, लिकिंग पे जाइए, फिंगरिंग पे जाइए और उसके बाद आप लास्ट में वेजाइनल सेक्स यानी वेजाइनल स्ट्रोक के लिए जाइए। और कई बार आप कोशिश ये करिए कि आप अपने ब्रेन में वेजाइनल सेक्स रखें ही ना, क्योंकि यदि आप टारगेटेड नहीं करेंगे ब्रेन को, ब्रेन पे एक प्रेशर नहीं डालेंगे, टाइम बॉन्डेड नहीं करेंगे, तो चीज़ों को आप रेगुलेट कर सकते हो। तो ये तो रही कुछ नेचुरल चीज़ें। अब बात आती है कि जो अश्वगंधा या बहुत सारे जो हर्ब्स हैं या फिर आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो सेक्स को बूस्टअप करने के लिए ली जाती हैं, 90% आ, ये मेडिसिन से आपको कोई फ़ायदा नहीं होता है, केवल ये मार्केटिंग है, केवल आ, ये एक मिथ है। आपका जो सेक्स का परफॉर्मेंस है वो आपकी quality of sleep, regular exercise, positive mind set और अपने पार्टनर के साथ कनेक्टिविटी, लिंक, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब तक आप इनको ठीक नहीं करोगे आप ठीक नहीं होगे। कुछ नेचुरल चीज़ें जो हमने बताई हैं वो अपने फूड में शामिल कर लीजिए। उसके बाद आता है कि क्या कोई मेडिकल ट्रीटमेंट हो सकता है। देखो, यदि आपको ईडी जैसी कोई समस्या है, पीएमई है, तो यस आपको मेडिकल ट्रीटमेंट लेना चाहिए, बट 60 की एज में कोई भी मेडिकल ट्रीटमेंट डॉक्टर की सलाह से ही लेना चाहिए, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं और साइड इफ़ेक्ट से दिल दिमाग के दौरे का रिस्क सबसे ज़्यादा होता है, तो इससे हमें बचने की ज़रूरत है। फिर भी आपको यदि कोई तकलीफ है, कोई प्रॉब्लम है और आप यदि कोई सेकंड ओपिनियन लेना चाहते हैं या Consultation चाहते हैं, COUNSELING चाहते हैं, तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। Thank you very much and take care yourself.